सो हे गाईस मेरा नाम समशाद अली है और आप देख रहे हैं समशाद अली ओफिशल यूटूब चैनल सो गाज आज की सिरुड़ों में हम बात करने वाले हैं कि जैसे कि मान लेजे आपने ओल्रेडी फोन पे पे अकाउंट बना हुआ है आपने फोन पे पे एक या एक से ज़ादा बैंक एकाउंट लिंक किया हुआ है अब जब एक से ज़ादा आपने बैंक एकाउंट लिंक किया हुआ है तो हो सकता है आपका दो बैंक है अब मालीज एक्जांपल के तौर पे आपके दो बैंक है एक आपका बैंक ओड़ोदा है तूसरा आपका ICICI bank है और जो अभी आप पैसा रिसीव कर रहे हो वो आपका bank of बढ़ोदा में अब बट आप चाहते हो आपकी मैं change करना चाहता हूं मैं bank of बढ़ोदा रिसीव करके मैं चाहता हूं कि ICICI में कैसे पैसे अब रिसीव हो जब भी कोई आप फोन पे से पैसे को ट्रांसफर करें तो फ्रंट आज की सुड़िवन आपको step by step बताऊंगा कि आप कैसे अपना bank account number change कर सकते हो वहां पे फोन पे में जब आपको कोई fund को ट्रांसफर करें या फिर पैसे को भेजें तो दोस्तों इसके लिए क्या करना होगा सबसे पहले आपको अपना फोन पे app open कर लेना है जैसे कि ये देखिए मैं अपना phone पे app open कर लेता हूं phone पे app open कर लेने के बाद कुछ इस तरीके से interface open होके आएगा यहां पे आपने करना है account change मतलब या बात करें तो जिसमें आप पैसे receive कर रहे थे आप उसमें नहीं receive करना चाहते है या फिर account number change करना चाहते हो तो इसी tricks को use करके आप account number भी change कर सकते हो तो कुछ इस तरीके से interface open होने के बाद आपको यहां पे एक option देखने को मिल रहा है आपको my money का तो आपने simply my money पे click कर देना आप जैसे my money पे click करेंगे तो कुछ इस तरीके से interface आपकी screen के सामने open होके आएगा यहां पे आपने क्या क एक या एक से ज्यादा multiple bank account link है अब आप यहां पे देख रहे होंगे जैसे कि bank of बड़ोदा में मेरा account है वो already link है मतलब कोई भी fund को transfer करता है या फिर पैसे को भेजता है phone pay की help से तो यहां पे हमारा जो पैसा है वो direct आपका bank of बड़ोदा के account में चला जाएगा अब मैं चाह default यहां पे sit as a primary को option देखने को मिलना simply आपने इसे select कर लेना अब जैसे select करेंगे तो यहां पे आपको are you sure you want to change your default bank account तो आपने yes कर देना है जैसे कि यह देखिए yes कर दिया अब मैंने जैसे ही yes किया है अब मेरे पास कोई भी fund को transfer करता है phone pay की help से तो आपका जो पैसा है वो म bank account में reflect हो जाएगा या पी direct add हो जाएगा तो यहां पर आपने देखा step by step माने बता है कि आप कैसे अपने phone pay की bank account को आप कैसे change कर सकते हो बहुत ही आज सानीवे में झाल